नमस्कार स्वागत है आपका हमारी खास पेशकर्ष पूर्वोत्तर के सितारे में मैं हूँ संजीव श्रवास्तर इस कारिक्रम में हर सबता हम आपका परीज़ेगर आते हैं किसी ऐसी शक्सियत से जिसने अपने अच्छे काम की वज़े से कुछ ऐसा उधारन स्थापित किया है कि अपने क्षेत्र में अपने राज्य में अपने रीजिन में वह बन गए हैं एक रोल मॉडल और उनी हस्तियों से हम मिलवाते हैं आपको हर सबता पूरवत्तर के सितारे इस खास प्रोग्राम में तो इसी गड़ी में आज आपको लेकर चलते हैं कोहिमा नागा लेंड की राजधानी कोहिमा कोहिमा में नागा लेंड में यह तो कई ऐसी विशिष्टा हैं जो आपको जरूर प्रभावित करेंगी वहां के लोगों का पहनावा, रहन सहन, लोक नित्य, जीवन जीने का अंदास लेकिन सबसे ज्यादा अगर एक स्ट्राइकिंग फीचर है नागाज में तो वो है उनका संगीत प्रेम देर लग फॉर म्यूजिक ऐसी जगे जहां संगीत लोगों की जिन्दगी का हिस्सा है, जहां हर दूसरा आदमी संगीत की धुनों को पहचानता है रोज मर्रा की जिन्दगी भी संगीत के बिना अधूरी है ऐसे में आपकी आवाज लोगों के दिल में जादू करने लगे तो कुछ खास बात जरूर है इस आवाज में और आज के अपने पूरोतर के सितारे में हम लेकर आए हैं दिल को छू लेने वाली आवाज का जादू आज आपका परीचे कराते हैं नागा लेन्ड के एक बेहद लोगप्रिये पॉपलर बैंड से टेट्सी और सिस्टर्स से चार बहने मर्सी, अजी, कुकु और लूलू, कोहिमा की रहने वाली हैं मा बाप को संगीत से उतना ही प्यार था जितना अपने बच्चों से तो फिर वहला बच्चे कैसे संगीत से दूर रह पाते बहने आज भी उस दिन को याद करती हैं जब उन्होंने पहली बार अपने स्कूल में परफॉर्म किया था में प्याद करें लगा बहूँ को स्कूल के नवडिय वन में स्कूल मेंू पहले बाद गाय थे उसके बद दूध चन्मी प्रीम किया फिल अल इंदय रीडियो में किया और then from there it took us to different stages at state level and then finally we got to play on behalf of Naglin and India representing our country at different platforms and stages from that point on अच्छा सबसे पहले स्कूल में गाया आप लोगों ने तो कुछ जाने किया कौन सा गाया था तब हाँ लुक्र चलिए तो दो लाइन सुराते हैं और आगे बढ़ते हैं स्कूल में गाया ये गीत टेटसे और बेहनों के लिए आने वाले जीवन की कहानी बनने वाला था उन्होंने दिल लगा कर अपने लोग गीतों को सीखा और फिर उन्हें इतनी खुबसूरती से गाया कि दुनिया उनकी मुरीद हो गई सिर्फ लोग गीत की आवाज ही नहीं आती थी यह परिवार संगीत में डूबा था इसलिए हर गाना जो दिल को छूले इनके घर में गुन-गुनाया जाता था सिर्फ लेसे सताज है आ, है आ, है आ, है आ, है आ, है आ Beautiful. तो बच्पन से घर में आपने देखा संगीत का महाल है मावाप आपके दोनों इपड़े अच्छे मुजिशन्स है और बच्पन से बस संगीत के महाल में खोय रहते होंगे If people say in Naag плат, everybody can sing and lucky for us, our parents also encouraged us a lot. They were the ones who taught us first folk songs We grew up surrounded by western music, church music, folk music, aon, all kinds of music. Hindi film music as well all black and white movies, songs. लुमदी टकी पुणाओ आड़ों, अपुणाओ की आरा है, होहों एह नही है we learned all that even. so it's always been a lot of music around us so black and white era के कौन से गाने थे जो आपके पिताजी आपको सुनाया करते थे धियाने आपको कुछ बताईए लाखो है या दिल वाले there is अजीव दसता अजीव दसता है ये कहा शुरू कहा खतम अब स्कूल और घर से निकल कर टेटसे और सिस्टर्स की कहानी आगे बढ़ी उन्हें मौका मिला दूरदर्शन पर अपनी आवास का जादू बिखेरने का और जब पहली बार दूरदर्शन पर लोगों ने इन बहनों को गाते सुना तो पहचाना की इन बहनों में कुछ खास है लोग उन्हें अब सिंगिंग सिस्टर्स के नाम से बोलाने लगे पुकारने लगे कि अथे था लोगे ने बहने लोगे पहले बाद जब दूरदर्शन पहले आए थे नागलेन में तब दे आप आए लोगे खास थे बहुत चोती चोती थे हम So maybe the songs we're singing the way we're dressed up. Mom is very active in promoting traditional weaves, handloom, handicrafts, etc. And when we were performing, we wore traditional clothes, ethnic earrings, and we were trying to put together a contemporary twist to some of the folk songs that we sing. So I think that was, yeah, we're using traditional instruments. Instruments, yeah. And I think the whole act we put together in terms of how we want to tell stories through our songs, I think that was what made us different. Yeah. Yeah. So this is the Tati. As you can see, it's a single string instrument. I think it resembles the Indian egg tara. So there are two types of Tati. One is the heka libu, which is made from the mithun horn. And the other is usually made from dried gourd. Yeah. So it would have something like this, you know, like this. We didn't carry that one today. The cro cro is the shaker. So, yeah, it makes the cro cro sound. And the bam ham is a slightly more modern instrument. It was invented by another naga musician. He's in a band called a biogenesis. So it's a very popular song. The most important festival, Hornbill Festival, believes as well as hard. When the Tetsio sisters sing, everyone is grappled with their songs. Okay, one of your singing is popular. Hear people sing, hear people sing. Some of them speak. बात करते हैं बात करती हो ए . लो आαςेली लो हैली लो हैली लो हैली आजी ऑली है जाय अरसी cake all to have you always have fun! All the roses, the roses, the roses All草イ! All草- Ming, Okay The roses does a very beautiful fruit It's a very beautiful and delicate flower that grows commonly in the PEC district of Nagaland where we come from So the song is about how we compare our lives to that of a flower That wherever we are planted we should bloom beautifully and remind people of how beautiful life is Tetsio sisters are in Nagaland के फेक दिस्ट्रिक्त की रहने वाली है और इनकी ट्राइब है चाखे सांगी एक ऐसा कबिला जो अपने लोक संगीत की परंपरा के लिए जाना जाता है जिनके पास लोक गीतों का अपार भंदार है जो एक पीडी से दूसरी पीडी को संपा जाता है, सिखाया जाता है प्यार के गीतों, बच्चों के गाने हों, लडाई के गीतों या फिर खेती बारी से जुडे लोक गीतों इन्हें ली के नाम से जाना जाता है और सदियों पुरानी लोग गीतों की इस परंपरा को नए रंग से सजाकर लेकर आती हैं अपनी परफॉमंसे में, टेट्सियो सिस्टर्स So we are the Chakhe Sangs, Chakhe Sangs from the Thak district of Nagaland But most of us have been born and brought up in Kohima Though we often visit our village which is Thuvopis in Thak district We are proud to say the Chakhe Sangs have a very rich musical tradition amongst all the Naga tribes And I think our village has a very unique tradition again Officially, our village has organic garlic, which is good to grow So we are called the organic garlic village There are a lot of organic vegetables We can cook and make, we make a beautiful, I mean a very tasty and good looking vegetable kichri We call it galho And so that we have very good water and very nice scenery in our village for sure And all that is somewhere reflected in the songs and the music? Oh yes, because our songs talk about all that, our songs talk about, for example one of the songs we sang last night It's about the cherry blossoms growing wild in the forest Then all the other songs that we do at some point reflect something from the village or the place, the people So I mean folk songs are usually about people and the place, right? So that's the many stories that are there in our songs And when you opened the house, the cherry blossom So you can hear both songs of these songs They are the only songs of these songs It's a song I mean folk music This is the song I mean folk music This is a song I mean folk music It's a song I mean folk music This is a song I mean folk music बड़ा से ले जड़ा से ले जड़ा करवा चना ही ही ही, मुन्यब बबब, मुन्यब बबब, मचीज़ सा, मचीज़ सा चेपवाचे लोफा कबाचे नही ही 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 स्टसाइ स्टसाइ स्टससाइ हा जिछ सब्छव हा जिछ सब्छश चैफ चैफ चैला फकर वाचेना हे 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 सिर्फ लोग गीती नहीं हिंदुस्तानी क्लासिकल के साथ भी कुछ नया करने का इनका इरादा है We have done a couple of collaborations as well It's gonna be interesting because North-East-Kafok music is a lot of Indian classical music So we're trying to put together some things We're looking forward to that Our EP is a lot of fusion music So there's gonna be pop elements and blues So we're really excited about that So who are you collaborating with? Or is it a secret? It's not really a secret But nobody has done this before So we're very excited to mix the tabla bits with our folk music Pandit Navin Gandharv from Bombay Has very kindly collaborated with us with his father And we'll be including a very interesting instrument Indian instrument The Belabhar Pandit Navin Gandharv is the only Indian to play the Belabhar And his father is the one who creates it So it's gonna be a very interesting piece We're very excited about that We're looking forward to that The Belabharv This is the one who knows के वन में समाजाती है और लेचलती है अपने साथ सुनने वालों को भी नागलेन की खुबसूरत वादियों में जहां से इन बेहनों को परामपरा में संगीत मिला है भी आण टार्फम ट्रफम फॉर हो ओसाध थे लाजिए, विज्गा रवादिया चाले है। बबkenntब आवा हैं, we have always met very wonderful people wherever we perform through the stories that we tell in our songs they just tell us that but maybe we eat different things but the basic human emotions that are present we are all the same and music, you know, even, it really connects because हम चोकरी में गाते हैं, मतलब चाके सांग से लेकिन हमारा गीत है वो चोकरी में but and people ask us, आप जो गाते हैं को लोक नहीं समझ पहेंगे फिर मतलब, it doesn't, it create a gap rather than bridge it but we have always found that with music, somehow the words don't matter it's, you make that instant connection through the notes and then वो जो बंदन बन जाते, it stays forever strong चाके संग कभीले के ये लोग गीत एक पीडी से दूसरी पीडी को सिखाया जाते थे टेक्सियो सिस्टर्स चाहती हैं कि अपने संगीत के जरीए आने वाले वक्त के लिए भी वह इन गानों को लोग संगीत को सहेज कर रखे फहलेक। रिद्डि को बगको बखेश लोग लाते ही थीज DAY और वह जा अगाए लगण भीड़िव ये झाए बगकोिन हैं रहले के लोग फ्श्वाद ये भीड़ प्रीकों को अवाले को बखे हैं we maintain a small blog which is linked to our website so tetsiasisters.com and in our blogs we write about stories that we hear because sometimes people don't get to hear but they get to read as well so we're trying to reach that kind of audience as well and when you put something on the internet this days it stays there forever so hopefully we can share that message and in doing that process we feel that we're documenting it for the rest of the people maybe one day we're not here but somebody else would be able to look up our music or look up the internet and see our stories and know that you know something like this exists that or exists early last year we got the opportunity to to do a fusion number with Bollywood Republic they'll give us a surprise song and then we play with it and mix our folk song with a Bollywood song from the movie guru and it was good fun it was a song with a hy हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ ही ही हाजानी लाहेली अजा ओहे ओहे, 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 ओहे ओहे, ओहे, ओहे As a country, India is so diverse, it would be a mistake to try to, you know, make everybody the same. Instead, we should be celebrating our differences and, you know, appreciate each other for all the colors that you add to the beautiful tapestry that's the country and the culture of India. So, our message is that celebrate who you are, be proud of it, and just be blessed because you're a part of this beautiful story. Thank you very much. So, this was the story of Bohima's Tetsio Sisters. How did you tell us, to tell us today's story? And you say, music has no boundaries. Sangeet, किसी सरहत को, किसी सीमा को नहीं मानता. उसी तरे से, Tetsio Sisters की आवाज का जादू भी आपके और हमारे सब के दिलों को छू लेता है. नागा लैंड और पूरवत्तर की सरहतों के बाहर, आज पूरे देश और कई दूसरे देशों में भी लोक प्रियव होता जा रहा है. अगले सब्ता, इसी दिन फिर हाजर होंगा आपके समक्ष पूरवत्तर के एक नए सितारे के साथ. तब तक के लिए मुझे दीजे अनुमती. नमस्कार.